पार्ट साथ डॉक्टर जगदीश चंद्रबसू पेड़ पौदों में भी जीवन होता है। इस बात की खोज सर्वप्रतम भारत के महान वैज्ञानिक जगदीश चंद्रबसू ने की थी। जगदीश चंद्रबसू का जन्म बांगलादेश के ढाका जिले के फरीतपूर गाउ में 30 नवंबर 1858 में हुआ था। इनके पिता भगवान चंद्रबसू ब्रह्म समाज के नेता थे। इनकी प्रारंबिक शिक्षा गाउ में हुई। गाउ में रहकर इन्होंने पेड़ पौ करने के लिए इंग्लैंड चले गए। इंग्लैंड में रहकर बसू ने विज्ञान की उच्छ शिक्षा प्राप्त की और वैज्ञानिकों के साथ काम करके नई-नई खोजे की। भारत आगर ये कौलकता के प्रेजिडेंसी कॉलेज में बौतिक शास्त्र के प्रोफेसर नि रहते थे। इन्होंने पेड पौदों पर अनेक प्रयोग किये। एक बार इन्होंने एक हरे भरे पौदे को एक इंजेक्षन दिया। पौदा कुछी क्षनों में मुर्जा गया। इंजेक्षन के प्रभाव से पौदा बिमार होता प्रतीत होने लगा। बसू ने अब उस पोदे को दूसरा इंजेक्शन लगाया जिससे पोदा फिर से लह लहा उठा इनके इस प्रियोग से विश्व भर के वैज्ञानिक आश्चरे चक्कित हो उठे इन्होंने अपने अतक प्रयासो द्वारा सिध कर दिखाया कि पेड़ पोदे सोते और जाकते हैं वे हमारी तरह स संबन में की गई अद्बुत खोजों ने जगदीश चंदरबसु को विश्व प्रसित कर दिया लंदन विश्व विदाले ने इन्हें डॉक्टर ओफ साइंस की उपादी से सम्मानित किया जगदीश चंदरबसु के मन में अपने देश के प्रती अपार प्रेम था ये वर्ष तक बिना वेतन लिए काम करते रहे अंत में हार मानकर अंग्रेज अधिकारियों ने नैकेवल इन्हें अंग्रेज अध्यापोकों के बराबर वेतन ही दिया बलकि पिछले तीन वर्षों का बुक्तान भी किया जगदीश चंदरबसु ने बेतार के तार द्वारा सम चरचकित हो उठे धातूओं के संबंद में भी इन्होंने अनेक महत्वपून खोजे की इनकी महत्वपून खोजों से प्रवावित होकर जर्मन वज्यानिक इन्हें पूरा विश्व विद्याले सोपने के लिए ही तयार हो गए थे लेकिन डॉक्टर बसु ने इसे अस्व अपना की वे चाते थे कि देश में ऐसे अनेक विज्ञान मंदिर स्तापित किये जाएं सन 1937 में विज्ञान का ये सपूत स्वर्ख सिधार गया